स्टूडेंट्स अब देखो कि सपोज मैंने एक नंबर लिया के रियल नंबर जो पॉजिटिव है। हम लोग सीक्वेंस का Lecture नंबर क्या कर रहे हैं, थर्टीन तक हो चुका था, सीक्वेंस का Lecture नंबर फोर्टीन चल रहा है, ठीक है। तो देखो के क्या है, k is greater than zero, means k एक पॉजिटिव रियल नंबर है। और मैं सपोज इस सीक्वेंस के ऊपर काम करना चाह रहा हूं, देखो क्या सीक्वेंस है, k to the power one by n, ठीक है, k to the power one by n. अब देखो के पॉजिटिव रियल नंबर है तो इसमें तुम्हारा जीरो से लेके वन आएगा, वन भी आएगा, वन से बड़ा भी आएगा। अब इसका जो नेचर है ना वो कुछ भी हो सकता है, वो क्या होगा उसी चीज़ के ऊपर हम लोग अभी काम करेंगे। अब तुम बोलोगे सर के अगर नेगेटिव हो तो क्या होगा? देखो नेगेटिव अगर होगा तो रियल में तो काम होगा ही नहीं, क्योंकि कब, कभी भी अगर तुम कोई नंबर नेगेटिव लोगे उसके पावर अगर वन बाई एन है तो वो तो तुम कर ही नहीं सकते हो, वो तो कॉम्प्लेक्स नंबर में चला जाएगा। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे तो नेगेटिव नंबर कर ही नहीं सकते। तो हम लोग जो करेंगे वो क्या होगा, ओनली फॉर पॉजिटिव वाला केस, जीरो वाला भी केस आएगा। तो that means मैं बोलना चाह रहा हूँ कि सपोज मैंने ए ले लिया, सपोज ये जीरो है और ये वन है, ठीक है, इस तरफ तो कर ही नहीं पाओगे काम, इस तरफ काम तुम कर नहीं पाओगे क्योंकि नेगेटिव है। तो आप सुनो के पॉजिटिव नंबर है तो जीरो वन से बीच में एक बार आएगा, माने जीरो वन में कुछ भी हो सकता है, वन भी हो सकता है और वन से बड़ा भी हो सकता है। अब एक बात सुनो, अगर मैं सपोज, सपोज मैं के को जीरो ले लिया तो बोलो तो के अगर जीरो हो गया तो तुम्हारा बोलो तो सीक्वेंस क्या हो जाएगा, सीक्वेंस तुम्हारा zero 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 constant sequence convergent आ जाएगा, ठीक है। तो या फिर अगर तुम अगर वन लोगे तो देखो तो तब भी क्या आ रहा है, सीक्वेंस क्या आ रहा है बोलो तो one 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 convergent, constant sequence convergent. तो जीरो और वन में तो कॉन्वर्जेंट होगा ही, वो उससे कोई ये मेरा ये नहीं है। बट जो मेन बात है ना वो तुम्हारा है पॉजिटिव केस में अगर जीरो और वन में होगा और वन से अगर बड़ा होगा तो क्या होगा, के का वैल्यू।
इसमें दो नेचर आएगा। जब वो जीरो से लेके वन होगा ना, जीरो से लेके वन, इसमें सीक्वेंस इंक्रीजिंग होगा, और वन से अगर बड़ा कोई नंबर होगा तो सीक्वेंस डिक्रीजिंग होगा। कैसे होगा वो मैं आ रहा हूँ। तो मेरा जो मेन बात है, मैं किस चीज़ के ऊपर काम करूँगा, जीरो से लेके वन एक बात, और एक बात क्या होगा बोलो तो वन से बड़ा के लिए, ठीक है। तो आप देखो दो केस में लूंगा, एक लूंगा के जीरो से लेके वन के अंदर, zero less than k less than one, और, और एक लूंगा क्या, k is greater than one, ठीक है। तो देखो केस वन, केस वन लो, केस वन, केस वन में मैंने क्या लिया, के का जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन वन लिए, ठीक है। अब सुनो, अगर मैं बोलूं कि मुझे nth टर्म में सीक्वेंस अगर है, सीक्वेंस एक्स एन बोल दो, अगर nth टर्म में क्या आता है, एन आता है, और एन प्लस वन में क्या आता है, एन प्लस वन टर्म में एन प्लस वन आता है। तो मुझे एक बात बोलो तो मैं अगर लिखूँ one by n greater than one by n plus one, सही है ना, पॉजिटिव है तो वन बाई एन तो छोटा है, एन प्लस वन बड़ा है, तो इसलिए ये क्या होगा, रेसिप्रोकल करने से ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो के क्या है बोलो तो, के वन से बड़ा है ना, के वन से बड़ा है, तो हम लोगों ने जब बेसिक बात बोला था रियल एनालिसिस का, जो एकदम स्टार्टिंग में क्लास किए थे, ऑर्डरिंग में हम लोग जो काम किए थे, क्या बोला था कि कोई भी नंबर अगर वन से बड़ा होगा, नंबर अगर वन से बड़ा होगा तो उसका अगर तुम पावर करोगे, बड़ा नंबर का पावर बड़ा करोगे तो बड़ा हो जाएगा, बट अगर वो नंबर वन से जीरो और वन के बीच में होगा ना, तो बड़ा पावर करने पे नंबर छोटा हो जाएगा। तो ये रेस्ट्रिक्शन था कि के कोई भी नंबर अगर वन से बड़ा है तो उसके पावर बड़ा करने से बड़ा होगा। तो मुझे एक बात बोलो तो वन बाई एन बड़ा है और के वन से बड़ा है, तो इस हिसाब से मैं क्या बोल सकता हूँ कि k to the power one by n greater than k to the power one by n plus one, ठीक है। तो, तो अब यहाँ पे देखो, सपोज ये जो सीक्वेंस है, सपोज इस सीक्वेंस को मैंने एक्स एन नाम दे दिया, suppose the sequence is x n, ठीक है, ये तुम्हारा सीक्वेंस है, सीक्वेंस एक्स एन, ठीक है, तो उसका नाम। तो अब बोलो तो इस जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, इस जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, ये क्या है, एनथ टर्म, एनथ टर्म तो ये एनथ टर्म डिनोट करता है x n, sorry sorry nth term क्या होगा, एक्स एन, ठीक है। तो और ये क्या है बोलो तो n plus one term, x n plus one.
तो आप बोलो n nth term n plus one term में क्या रिलेशन है, nth term बड़ा है, एन प्लस वन टर्म छोटा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, the sequence is, the sequence x n is, बोलो इज मोनोटोन क्या डिक्रीजिंग ना, मोनोटोन डिक्रीजिंग। तो देखो हम लोगों ने क्या दिखा दिया, सीक्वेंस को मोनोटोन डिक्रीजिंग दिखा दिया, ठीक है। तो कब ये केस हुआ बोलो तो, जब k greater than one, k greater than one के लिए सीक्वेंस क्या आ रहा है, मोनोटोन डिक्रीजिंग आ रहा है, ठीक है। इसका नेचर पहले देखो कि मोनोटोन डिक्रीजिंग का मतलब क्या है, वैल्यू घटेगा, ठीक है। अब देखो सपोज अगर मैं k का वैल्यू टू ले लिया, सपोज k तो वन से बड़ा है ना, अगर मैं सपोज k का वैल्यू टू ले लिया तो बोलो तो सीक्वेंस जो आएगा मेरा कैसा सीक्वेंस आएगा, टू, टू के पावर में क्या होगा बोलो, वन बाई वन, टू के पावर में वन बाई वन, उसके बाद क्या होगा, टू के पावर में वन बाई टू, टू के पावर में वन बाई थ्री, टू के पावर में वन बाई फोर, टू के पावर में one by five and so on, ऐसे चलते जाएगा ना। तो अब एक बात सुनो, ये जस्ट तुमको मैं समझाने के लिए पिक्चर, ये जो टेक्निक है मैं समझाना चाह रहा हूँ कि इसको थोड़ा विजुअलाइजेशन हो कि तुम इसको देख पाओ कि सीक्वेंस का नेचर क्या है। तुम लोग क्या करना बोलो तो, कम से कम छः से लेके सात टर्म ना इसको कैलकुलेटर में निकाल लेना, साइंटिफिक कैलकुलेटर में इसको निकालना। पहले वाला तो टू आएगा, दूसरे वाला क्या है रूट टू है ना, उसके बाद क्या करना है टू के पावर में वन थर्ड, ठीक है। तो इसको साइंटिफिक कैलकुलेटर में कम से कम छः सात वैल्यू निकालना, निकालने के बाद उसको पिक्चर में प्लॉट करना, ठीक है। तो देखना असल में सीक्वेंस जो है तुम देख पा रहे हो कहाँ पे जाएगा बोलो तो, ये असल में वन पे कन्वर्ज करेगा, ठीक है। तो इसका मतलब k का वैल्यू अगर टू लोगे तो limit, limit n tends to infinity two to the power one by n, ये असल में क्या होगा बोलो तो ये वन होगा, ठीक है। अगर तुम बोलोगे सर इसका पिक्चर क्या होगा, इसका पिक्चर अगर देखने जाओगे तो देखो इसका अगर तुम पिक्चर देखने जाओगे, सपोज मैं इसका पिक्चर यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पे अगर सपोज ड्रॉ किया, ठीक है, तो देखो अगर वन यहाँ पे है और सपोज मैंने टू लिया यहाँ पे, इसके बाद मैं ले लूँगा क्योंकि वन और टू के अंदर ही होगा सब। तो बोलो तो सीक्वेंस का जो पहला टर्म होगा ये क्या है, टू है ना। तो टू अगर पहला टर्म है तो this is the first bounce, ball से मैंने समझाया था। उसके बाद क्या है, two to the power under root क्या है, टू, ठीक है। तो अंडर रूट दबाया तुमने तो रूट टू, रूट टू का वैल्यू क्या होता है, वन पॉइंट फोर वन फोर। तो सपोज उसके बाद जो सेकेंड टर्म होगा ना वो सपोज यहाँ पे होगा, उसके बाद जो वैल्यू है ना वो घटेगा तो ज़रूर, बट थोड़ा कम घटेगा। ऐसे ऐसे घटते घटते वन के तरफ वो जाते जाएगा। वन में कभी पहुंच नहीं पाएगा, बट वन को अप्रोच करेगा, एन टेंड्स टू इन्फिनिटी करने में वन को अप्रोच करेगा, ठीक है। एक बात देखो, इसको समझाने के लिए तुम लोग एक काम कर सकते हो। मैंने सपोज के टू लिया, तुम के वन से बड़ा कुछ भी ले सकते हो। मैंने यहाँ पे टू से तुमको जस्ट समझाया, तुम कुछ भी बड़ा वैल्यू ले सकते हो। तो देखना कि वो असल में वन के तरफ जाते जा रहा है। सपोज सोचो कि हम लोग जैसे बचपन में जब हम लोग स्कूल में पढ़ते थे, नर्सरी स्कूल या कुछ भी, तो एकदम बेसिक टाइप का जो कैलकुलेटर था ना, उसमें तुम क्या करना, उसमें देखना तुम अगर किए हो तो याद आ जाएगा कि कोई भी थ्री डिजिट नंबर या फोर डिजिट नंबर ले लिया, सपोज लिया तुमने वन टू सेवन सिक्स ऐसा कोई एक नंबर लिया, उसके बाद जो स्क्वायर अंडर रूट है ना, अंडर रूट बटन को बार बार दबाना, तो पहले बार दबाओगे तो क्या होगा बोलो तो, पहले बार दबाओगे तो पावर हाफ होगा, उसके बाद दबाओगे तो क्या होगा, पावर वन बाई फोर होगा, वन बाई एट होगा, वन बाई सिक्सटीन होगा, ऐसे चलते जाएगा ना। तो तुम देखना कुछ बार तुम अगर दबाओगे तो देखना वो नंबर धीरे धीरे वन के तरफ जाते जा रहा है। ये नंबर कितना भी बड़ा हो जाए तुम देखना वन से अगर बड़ा कोई नंबर लोगे और उसके ऊपर बार बार अगर तुम अंडर रूट करोगे तो करके देखना कि वो वन के तरफ जाते जा रहा है। एक टाइम लगेगा कि वो नंबर वन पॉइंट जीरो जीरो ऐसे करके चल रहा है, ठीक है। तो अब कैलकुलेटर तो ऐसे ही राउंड ऑफ कर देता है, कुछ वैल्यू निकालने के बाद, कुछ बार कुछ टाइम करने के बाद देखना वो राउंड ऑफ करके उसको वन दे देगा, बट असल में वन तो होगा नहीं, वन अप्रोच करेगा, एन टेंड्स टू इन्फिनिटी करने पे वो वन को अप्रोच करेगा। तब भी तुम लोग छः सात तो वैल्यू कैलकुलेट करके उसको पिक्चर में थोड़ा प्लॉट करके देखना, तो तुमको उसका जो विजुअलाइजेशन है ना वो क्लियर हो जाएगा। तो यही मैंने बोला, देखो यहाँ पे one by two, one by four, one by eight, one by sixteen करो, तुम बोलोगे सर आपने तो यहाँ पे one by one, one by two, one by three. देखो असल में और कुछ नहीं, जब तुम इसका टू के पावर में हाफ, टू के पावर में वन बाई फोर, टू के पावर में वन बाई एट, टू के पावर में वन बाई सिक्सटीन, असल में ये क्या होगा जानते हो, ये इस सीक्वेंस का एक सब सीक्वेंस होगा। हालांकि अभी तक हम लोग का सब सीक्वेंस हुआ है नहीं, नहीं हुआ है। तो जब वो सब सीक्वेंस होगा तो इस चीज़ को मैं बोलूँगा। अब देखो ये सीक्वेंस अब जीरो पे कन्वर्जेंट है ना, सॉरी वन पे जब कन्वर्जेंट है तो उसका सब सीक्वेंस भी उसी पे कन्वर्ज करेगा, ठीक है। तो इसमें, इसमें टू का कोई ये नहीं है, टू का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, इसमें तुम पाँच लो, छः लो, तीन लो, कुछ भी लो, तो क्या होगा कि ग्रेटर देन वन के लिए हम लोग क्या देखें कि वो वन पे कन्वर्ज कर जाएगा, ठीक है।
अब देखो केस टू, केस टू में हम लोग क्या लेंगे बोलो तो, केस टू में जो होगा वो क्या होगा बोलो तो, के होगा जीरो से लेके वन तक, ठीक है। तो लिखो, तो अब, अब देखो के का जो वैल्यू है ना वो मैं लूँगा क्या, जीरो से लेके वन के बीच में। तो देखो इसमें क्या होगा, केस टू, केस टू में के क्या है बोलो तो, जीरो से लेके वन के बीच में, जीरो लेस के लेस वन, ठीक है। अब देखो one by N greater than one by N plus one, ये सही है, बट देखो अब जो बेस है ना के, उसका वैल्यू वन से छोटा हो चुका है, जीरो से लेके वन तक। तो इस केस में बेस छोटा है तो पावर अगर क्या करोगे, बेस जीरो से लेके वन में हम लोगों ने क्या बोला था, उसके केस में पावर अगर छोटा होगा तो वैल्यू बड़ा हो जाएगा, तो इसमें उल्टा केस हो जाएगा। मीन्स अब देखो ये छोटा वैल्यू है तो जीरो से लेकर वन छोटा है तो उसका पावर छोटा करने पे वो बड़ा हो जाएगा, तो ऐसे हो जाएगा। तो अब बोलो तो एक्स एन लेस देन क्या हो जाएगा, एक्स एन प्लस वन। तो अब ये जो सीक्वेंस है ना, ये आप मोनोटोन क्या हो जाएगा बोलो तो, डिक्रीजिंग नहीं, ये आप इंक्रीजिंग हो जाएगा, मोनोटोन इंक्रीजिंग। तो एक्स एन सीक्वेंस क्या बन गया, मोनोटोन इंक्रीजिंग। तो एक बात सुनो, इस सीक्वेंस के लिए हम लोगों ने क्या देखा कि अगर सीक्वेंस के वन टू the power N में के जो पॉजिटिव नंबर है, अगर ये जीरो से लेके वन तक आ रहा है तो मोनोटोन इंक्रीजिंग हो रहा है, और के अगर वन से बड़ा हो रहा है तो क्या देखा हम लोगों ने, मोनोटोन डिक्रीजिंग, ठीक है। एक बात देखो, अगर मैं इसका पिक्चर ड्रॉ करूं, क्योंकि पिक्चर ड्रॉ करने से इसको तुमको समझने में आसानी पड़ेगा। देखो सपोज मैंने ये तुम्हारा एक लाइन लिया, बड़ा करके एक मेजरमेंट करके लेना। सपोज यहाँ पे मैंने क्या बोला, यहाँ पे है तुम्हारा ज़ीरो, ठीक है, तो और यहाँ पे है सपोज वन, ठीक है, और इस तरह पे चलते जा रहा है। अब सुनो, तुम जब के का वैल्यू वन से बड़ा लोगे ना, मीन्स दो लो, तीन लो, चार लो, पाँच लो, कुछ भी लो, वन से जब बड़ा लोगे तो इस सीक्वेंस के लिए जो टर्म होगा ना, यहाँ से सपोज स्टार्ट करोगे, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे आएगा, आते आते जो सीक्वेंस का टर्म है ना वो वन को अप्रोच करेगा, देखना वो वन को अप्रोच करेगा, ठीक है। और अगर तुम के का वैल्यू जीरो और वन के बीच में लेना, सपोज तुम कैलकुलेटर में, सभी के पास तो साइंटिफिक कैलकुलेटर या फिर नॉर्मल कैलकुलेटर है, सपोज तुमने के का वैल्यू ले लिया सपोज पॉइंट फाइव फोर, सपोज ले लिया पॉइंट फाइव फोर, जीरो और वन के बीच में है ये। अब सुनो, इसका आप क्या करना, इसका अंडर रूट करना, तो अंडर रूट करोगे तो देखना इसका वैल्यू बढ़ेगा, फिर से अंडर रूट करना तो देखना वैल्यू फिर से बढ़ेगा। सपोज पॉइंट फाइव फोर है, यहाँ पे अगर पॉइंट फाइव है तो पॉइंट फाइव फोर यहाँ पे आएगा। उसके बाद सीक्वेंस का जो टर्म है, सीक्वेंस का जो टर्म है, या फिर अगर मैं इसको एक बात सुनो, मैं अगर समझाने के लिए अगर ऐसे कर दूँ तो देखने में अच्छा लगेगा पिक्चर। सपोज मैंने इसको क्या लिया, सपोज इसको मैंने लिया टू पॉइंट नाइन, तो यहाँ पे देखो टू पॉइंट नाइन जो है सपोज यहाँ पे है पॉइंट टू पॉइंट नाइन। अब जो सेकेंड टर्म होगा जब तुम उसका रूट करोगे ना तो देखना वो टर्म बढ़ेगा, तो वो टर्म बढ़ते सपोज यहाँ पे आया, उसके बाद ऐसे जाएगा जाएगा, तो तुम ज-, ज-, जैसे अंडर रूट करते जाओगे बार बार, बेसिक कैलकुलेटर में तुम बार बार अगर करते जाओगे ना, देखना कुछ टाइम के बाद वो जो रिजल्ट है ना वो सपोज पॉइंट नाइन नाइन फाइव सिक्स ऐसे कुछ आ रहा है, उसके बाद पॉइंट नाइन नाइन फिर से नाइन का नंबर बढ़ जाएगा ज़्यादा। ऐसे देखना एक टाइम के बाद कैलकुलेटर क्या हो जाएगा बोलो तो, कैलकुलेटर राउंड अप करके उसको वन दिखा देगा, बट असल में वो वन को अप्रोच करेगा, तो ऐसे चलते जाएगा। तो यहाँ से क्या समझ पा रहे हो बोलो तो, ये जो सीक्वेंस है के के लिए के जब वन हो रहा था वो तो कन्वर्जेंट है, कांस्टेंट सीक्वेंस, जीरो के लिए भी कांस्टेंट सीक्वेंस, जीरो को लिमिट जीरो है वहाँ पे। बट जब के का वैल्यू वन से बड़ा है तो हम लोगों ने क्या देखा, sequence converge to one but the sequence is decreasing, monotone decreasing. देखो वन को ही कन्वर्ज कर रहा है, कन्वर्ज कहाँ किसको कर रहा है, वन को कर रहा है। और जब मैं के का वैल्यू जीरो से लेके वन ले रहा हूँ ना, तो जो सीक्वेंस है ना वो क्या हो रहा है बोलो तो, मोनोटोन इंक्रीजिंग। कन्वर्ज कहाँ पे कर रहा है, ए भी वन पे ही कन्वर्ज कर रहा है, कन्वर्ज दोनों ही वन को कर रहा है, बट दोनों का नेचर अलग है। के, के जैसा होगा उसी हिसाब से काम होगा, और के तो नेगेटिव हो नहीं पाएगा, वो तो अलग केस है। नेगेटिव क्यों नहीं होगा, कारण तो कॉम्प्लेक्स का बात चलाएगा। बट के पॉजिटिव के लिए हम लोगों ने क्या देखा, जीरो से लेके वन तो sequence is monotone increasing and converge to one, and if k is greater than one then sequence is monotone decreasing and also converge to one. ठीक है, तो दोनों का लिमिट सेम है बट दोनों का नेचर अलग है। ठीक है, अब नेक्स्ट लिखो। अब देखो स्टूडेंट्स, अब जो सीक्वेंस ले रहा हूँ देखो, एक्स, एक्स एन सीक्वेंस लिया, ठीक है, ये सीक्वेंस लिया है, कैसे डिफाइन लिया है देखो, एक्स एन, एक्स एन तुम्हारा है one plus one by N to the power N, ठीक है, ये सीक्वेंस लिया है। तो अब देखो बोलो तो इसका वन बैठा होगा तो क्या होगा, पहला टर्म क्या होगा सीक्वेंस का, एक्स वन क्या होगा बोलो, एक्स वन होगा तुम्हारा one plus one by one one क्या आएगा, टू आएगा ना, ठीक है। तो एक्स टू क्या आएगा बोलो तो one plus one by two power two, three by two के पावर टू क्या होगा, नाइन बाई फोर होगा, ठीक है। और नाइन बाई फोर क्या होता है, टू पॉइंट टू फाइव। ऐसे एक्स थ्री एक्स फोर। तो एक बात सुनो स्टूडेंट्स, तुम लोग, तुम लोगों को मैं एक काम दे रहा हूँ, एक्स सिक्स एक्स सेवन ऐसे करके एक्स सेवन तक इसका जो वैल्यू है ना, इसको कैलकुलेटर में निकाल लेना, साइंटिफिक कैलकुलेटर या नॉर्मल कैलकुलेटर से निकाल के देखना, इसको प्लॉट करके देखना, इसका जो पिक्चर होगा देखो, सपोज मैंने यहाँ पे टू ले लिया, ठीक है, और इस साइड में सपोज यहाँ पे देखो थ्री ले लिया, और इस जगह पे ई ले लिया, ठीक है। ई का वैल्यू जानते हो two point seven one eight क्या होता है, एट टू एट अप्रोक्स ई था, ठीक है। तो two point seven one eight two eight. अब देखो यहाँ से मुझे एक बात बोलो तो, जो सीक्वेंस का जो पहला टर्म है वो क्या है, टू है, तो बॉल का जो पहला टप्पा होगा वो टू पे पड़ेगा, उसके बाद सेकंड कहाँ पे, two point five, two point five पे यहाँ पे, उसके बाद फिर ऐसे ऐसे जाएगा। तो तुम देखना ये जो सीक्वेंस का जो टर्म जब तुम पुट करोगे तो इंक्रीजिंग सेंस पे तो होगा, बट वो ई को अप्रोच करेगा, एन टेंड्स टू इन्फिनिटी के में तो कितना तुम ये जो वैल्यू है ना ई को अप्रोच करेगा। तुम, तुम लोग पहले ये सब वैल्यू निकालना। देखो ये तो मैं तुम जब वैल्यू पुट करोगे ना तो तुमको दिख जाएगा, पिक्चर में दिखेगा, बट असल में जो तुम पिक्चर में दिख रहा है तो एग्जाम्पल मैंने करा रहा हूँ, इससे ये प्रूफ नहीं हुआ कि ये तुम्हारा ई को कन्वर्ज कर रहा है, क्योंकि जब तुमको प्रूफ करता है, प्रूफ करना पड़ता है ना, तो उसके लिए तुमको एक स्टेप ये करना पड़ता है, मान एग्जाम्पल से कोई भी चीज़ प्रूफ नहीं होता है, तो उसके लिए तुमको प्रॉपर मैथमेटिकल वे से काम करना है। जैसे सपोज तुम क्या करना, देखो मैं तुमको ये होमवर्क दे रहा हूँ, जो फॉर्मल प्रूफ है इसका, मतलब, uh, show that the sequence is convergent and converge to E, इसका जो फॉर्मल प्रूफ है वो मैं कराऊंगा, पर तुम लोगों को मैं एक काम दे रहा हूँ कि तुम लोग क्या करना, देखो पहले तो तुम लोग दिखा देना कि x n plus one x n N N N plus one term N nth term से क्या है, बड़ा या इक्वल है, वो दिखाना, ठीक है। दैट मीन्स तुमको क्या प्रूव करना है, one n plus one term क्या होगा बोलो, one by one plus n, sorry n plus n, sorry n plus one to the power क्या, n plus one greater than equal to one by one plus one by n. तो तुम लोगों का जो काम है ना, ये तुम लोगों का मैंने होमवर्क दिया, ठीक है। तो, तो तुम लोग क्या करना, इसको पहले प्रूव करना, ये इससे बड़ा है। अब तुम बोलोगे सर इससे जो बड़ा है ये कैसे दिखाए, इसके लिए मैं तुमको देखो ये तो तुमको प्रूव करना पड़ेगा, ये जब प्रूव करोगे तभी तुम वो काम कर पाओगे। अब तुम बोलोगे सर इससे नहीं होगा ना, इससे नहीं होगा, ये तो एक एग्जाम्पल है। देखो कोई भी चीज़ अगर आ, यहाँ पे तो सात के लिए मैंने बोला, कोई भी चीज़ अगर सात के लिए बोलो, सौ के लिए बोलो या फिर हज़ार के लिए बोलो, अगर हो रहा है तो इससे तुम कंक्लूजन नहीं बोल सकते हो कि वो ट्रू हो चुका है, क्योंकि प्रूफ जब कोई चीज़ हो रहा है तो उसके लिए तुमको प्रूफ देना पड़ेगा, एग्जाम्पल से नहीं होगा, ठीक है। तो फॉर्मल तुमको प्रूफ देना पड़ेगा। तो जस्ट मैं तुमको यहाँ पे बोल रहा हूँ, इसका फॉर्मल प्रूफ मैं करूँगा, जस्ट तुम लोगों को से मैं एक बार देखना चाह रहा हूँ तुम लोग कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो। इसको बाइनोमियल में तोड़ लेना, इसको ए मानना, इसको बी मानना, बाइनोमियल एक्सप्रेशन में इसको तोड़ना और इसको तोड़ना, उसके बाद इसका बाइनोमियल एक्सप्रेशन जो टर्म आया इसका जो आएगा उसके बीच में कंपेयर करना। तो कंपेयर करने के बाद देखोगे कि इसमें टर्म थोड़ा ज़्यादा है तो इस हिसाब से ये बड़ा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद तुम लोग करना, मैं जस्ट इसको थोड़ा विजुअलाइजेशन करने के लिए, पिक्चर क्लियर करने के लिए टेक्निकल प्रूफ मैंने तुमको दे दिया। देखो इस सीक्वेंस का बिहेवियर कैसा है, ए ई के तरफ जा रहा है, ठीक है। तो द सीक्वेंस कन्वर्जेस करेगा and the sequence is monotone increasing and converges to E, ठीक है। बट एक काम तुम लोग पहले करना, क्योंकि इससे तुमको याद रह जाएगा ये सब चीज़, ठीक है। अब चलो नेक्स्ट जो मैं सीक्वेंस आ रहा हूँ, तो स्टूडेंट्स तुम लोग पहले ये मुझे होमवर्क जो दिया इसको पहले करके लाना, ये प्रूफ, क्योंकि ये प्रूफ अगर हो जाएगा तो, तो तुम वो मुझे कर सकते हो कि कन्वर्जेंट ई पे करेगा, वो तो मैं नेक्स्ट क्लास में फॉर्मेलिटी में उसको फॉर्मल प्रूफ में कर दूंगा। अब देखो सपोज मैंने देखा है कोई स्टूडेंट, कुछ कुछ स्टूडेंट बोलता है कि सर देखिए इसके ऊपर पावर एन प्लस वन है और इसके ऊपर एन है, तो ये बड़ा पावर तो क्या होगा, ये बड़ा हो जाएगा। वैसे नहीं होगा, क्यों बोलो तो, कारण इसका पावर अगर बड़ा है तो तुम देखो इसका बेस ज़्यादा है, ये जो बेस है ना, ये बेस इससे ज़्यादा है, तो इसका पावर इंक्रीजिंग है बट इसका बेस ज़्यादा है, तो तुम ऐसे नहीं बोल पाओगे, ठीक है। तो तुमको इसका प्रॉपर प्रूफ करना है।
बाइनोमियल से इसको करके लाना, उसके बाद मैं इसका जो प्रूफ है फॉर्मल वो तो कराऊंगा। मैं जस्ट तुमको एक पिक्चराइजेशन टेक्निकल प्रूफ दे दिया, दिखा दिया कि ऐसे ऐसे होता है। अब देखो नेक्स्ट जो सीक्वेंस लूँगा और एक सीक्वेंस है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी फॉर्मल प्रूफ बाद में करूँगा, नेक्स्ट कर दूंगा, तुम लोग ही दूंगा, पहले इसको देख लो एक बार। एक सीक्वेंस है एक्स एन जो है तुम्हारा n to the power one by N, ठीक है। तो मुझे बोलोगे यहाँ पे फर्स्ट टर्म क्या होगा, एक्स वन क्या होगा वन, एक्स टू क्या होगा, एक्स टू बोलो रूट टू, वन पॉइंट क्या होता है फोर वन फोर टू ना, ठीक है। और एक्स थ्री क्या होगा बोलो, थ्री के पावर में one three, x four four के पावर में वन बाई फोर, बोलो इस ये सब का वैल्यू सब निकालना। एक्स सेवन तक तुम लोग करना, उसके बाद ज़रूरी नहीं है, एक्स सेवन तक कर लेना। इसका पिक्चराइजेशन मैं देखूंगा कैसे काम कर रहा है। ये जो सीक्वेंस है, अब देखो थ्री के पावर में वन बाई थ्री करोगे तो तुम्हारा जो वैल्यू आएगा one point four four two suppose आएगा, देख लेना करके। और एक्स फोर जो है four to the power one by four, तो ये क्या हो जाएगा बोलो तो, ये तो असल में रूट टू ही बन जाएगा ना, तो ये क्या होगा one point four one four two ही होगा, ठीक है। उसके बाद कैलकुलेट करना, ठीक है, असल में रूट टू ही आएगा। अब देखो, अब इसका थोड़ा पिक्चर देख लेते हैं। इसका पिक्चर देखने से पहले तुम लोग इसको ये वन से चालू हुआ one point four one four two, तो इसका जो तुम लोग इसका पिक्चर ड्रॉ करना, तो यहाँ पे जो स्केल है ना वो थोड़ा बड़ा करके ड्रॉ करना, नहीं तो समझ नहीं पाओगे। सपोज मैंने यहाँ पे क्या लिया, वन लिए, सपोज यहाँ पे वन पॉइंट वन लिए, वन पॉइंट टू लिया यहाँ पे, वन पॉइंट थ्री लिया यहाँ पे, ठीक है। तो और वन पॉइंट फोर थोड़ा बड़ा ले रहा हूँ, अच्छा, क्योंकि वन पॉइंट फोर में ज़्यादा काम हो रहा है। वन पॉइंट फोर और क्या बोलो तो, और मैंने यहाँ पे ले लिया वन पॉइंट फाइव, थोड़ा इसमें बढ़ा लिया कारण यहाँ पे मैं काम करूँगा, ठीक है। अब सुनो, पहला एक्स वन सीक्वेंस का पहला टर्म कहाँ पे है बोलो, बॉल का पहला टप्पा वन पे, उसके बाद one point four one four two, four one four two, suppose मैंने यहाँ पे फोर वन फोर टू तो वन पॉइंट फोर, तो ए, इस, इस, इस एक के बाद क्या आएगा वन पॉइंट फोर वन आएगा, उसके बाद क्या आएगा बोलो तो यहाँ पे आएगा वन पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो देखो बॉल का पहला टप्पा वन पे, उसके बाद कहाँ पे बोलो तो one point four one four two पे, मीन्स यहाँ पे देख पा रहे हो, पहला यहाँ पे, सेकंड यहाँ पे, थर्ड कहाँ पे बोलो तो 1.442 माने यहाँ पे गया, सामने ही गया। उसके बाद देखो फिर से वही टर्म रिपीट कर रहा है 1.4142 रूट टू जो है। तो उसके बाद फर्स्ट यहाँ पे, सेकंड यहाँ पे, थर्ड यहाँ पे। उसके बाद बोलो तो उसके बाद ये रिटर्न करेगा, उसके बाद ये रिटर्न करेगा फोर्थ। उसके बाद रिटर्न करते, उसके बाद जब तुम ये वैल्यू कैलकुलेट करोगे ना तो देखना ऐसे ऐसे करके डिक्रीज होते होते वन के तरफ वो जाता जाएगा। कैलकुलेट करके देखना, प्रूफ तो मैं फॉर्मल प्रूफ कराऊंगा, बट तुम इसको कैलकुलेट करके देखना, देखने से तुम समझ जाओगे कि जो तीन के बाद जो टर्म है ना, ये जो फोर वन फोर टू आया ना, उसके बाद एक्स फाइव करोगे तो वैल्यू इससे घट जाएगा, एक्स सिक्स करोगे फिर घट जाएगा, ठीक है। तो तुम लोग ये पिक्चर पहले वैल्यू निकाल के इसको प्लॉट करना, ठीक है। तो देखना ये वन को ही कन्वर्ज करेगा। अब सुनो, अगर तुम इसको प्रूफ करोगे, ये तो जस्ट मैंने टेक्निकल प्रूफ दिया, पिक्चर से समझा दिया, बट तुमको जो प्रूफ करना है फॉर्मल प्रूफ, वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पे तुमको, तुम लोगों को इसको भी होमवर्क दे दिया। देखो n to the power one by n greater than n plus one to the power क्या, वन बाई एन प्लस वन, ठीक है। तो ये तुमको क्या करना है, मुझे प्रूफ करके देना है, ठीक है। ये किसके लिए, for all n greater than equal to three. अब तुम बोलोगे greater than equal three क्यों, देखो यहाँ पे जो सीक्वेंस है ना, इस सीक्वेंस को मैं डायरेक्ट मोनोटोन डिक्रीजिंग नहीं बोल पाऊंगा। ये डिक्रीजिंग तब है जब फोर या फोर के बाद, माने थ्री के बाद से। तो मैं बोल सकता हूं कि the sequence x n is क्या, इज मोनोटोन डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग क्या, for n greater than equal to three, for n greater than equal to three, ठीक है। तो अब देखो फॉर्मल प्रूफ के लिए तुमको पहले ये प्रूफ करना है, ठीक है। तो तुम लोगों का काम क्या है, तुम मुझे ये पहले प्रूफ करके देना। अब इसको प्रूफ करने के लिए तुम लॉगरिथमिक का भी यूज कर सकते हो, या फिर एम जी एम जो है उसका भी कॉन्सेप्ट यूज कर सकते हो, ठीक है। तो वो काम तुम लोगों के लिए मैंने दिया, क्योंकि मैं जो फॉर्मल प्रूफ है इसका तो मैं फॉर्मल प्रूफ कर ही दूंगा, ठीक है, इसके बाद ही करूंगा। अब, अब तुम लोगों को मैं देखना चाह रहा हूँ, तुम लोग ये करो, और मैं जस्ट तुमको ये जो पिक्चराइजेशन है ये तुमको करके दिखाया कि तुम इसको समझ पा रहे हो नहीं। बट अब ऐसे नहीं होगा कि तुम क्या करो, पहले घर पे जाके कैलकुलेटर में जैसे जैसे मैंने काम करने बोला है उसको थोड़ा करके देखो, तो तुमको जो सीक्वेंस है ना इसका पिक्चर थोड़ा क्लियर हो जाएगा, ठीक है।